The live TV, sach sabse age.
नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा और आप देख रहे हैं the live TV. Israel की सेना गजा में आकर बुरी फंस गई है। गजा में ह'मास के जितने हीरो हैं वो अपने हिसाब से रणनीति बनाकर इजरायली सैनिकों को वहीं ढेर कर दे रहे हैं। एक ऐसा वीडियो सामने आया है जिसमें इजरायली सेना के परखच्चे उड़ाए जा रहे हैं ह'मास के लड़ाकों के द्वारा। एक ह'मास का स्नाइपर है जिसने इस हिसाब से निशाना लगाया कि इजरायली सैनिक एक तो मारा गया और दूसरा उसकी रक्षा करने की बजाय जान बचाकर या कह लें कि दुम दबाकर भाग खड़ा हुआ है। इसका वीडियो भी सामने आया है। इसके अलावा ह'मास ने कितने इजरायली सेना और उनकी शक्तियों का एकदम से कचूमर निकाला है, वो वीडियोज, वो इंफॉर्मेशंस भी सामने आए हैं। खैर, सबसे पहले तो आप यह वीडियो अपने स्क्रीन पर देखिए, मिश्रा अमरेश ने शेयर किया है। इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि दो इजरायली सैनिक निकलकर आ रहे हैं और फिर खड़े हो जाते हैं, खड़े हो जाते हैं और पीछे से एक टारगेट होता है, कमरे से स्नाइपर बैठा होता है और वो निशाना लगा रहा होता है। इजरायली सैनिकों को यह लगता है कि वो अगर गजा में घूम रहे हैं तो वो राजा हैं, उन, उन्हें किसी से खतरा नहीं है। वो बेखौफ निश्चिंत होकर वहां खड़े हो जाते हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं है कि उनके दाएं, उनके बाएं, उनके पूरब, उनके पश्चिम, आगे पीछे कहीं भी ह'मास के लड़ाके उन्हें अपनी रणनीति के जरिए ट्रैप कर रहे होंगे, उनके जाल में वो फंस रहे होंगे। हुआ भी ऐसा ही है। अब देखिए जिस तरीके से निशाने पर लिया गया, हमारे पास जो वीडियो क्लिप है उसके 20वें सेकंड से तस्वीर एकदम साफ हो जाती है कि यहां दिखाई पड़ता है कि जैसे जैसे वो टारगेट में आता है, एकदम रडार पे आ जाता है, तो फिर स्नाइपर जो है ह'मास का लड़ाका जो है वो फायर करता है और गोली जाकर लगती है उस इजरायली सैनिक को। जैसे ही गोली लगती है वो नीचे गिरता है, नीचे गिरता है तो दूसरा सैनिक जो है वह एक सेकंड के लिए भी नहीं रुकता है, भागने लगता है। और जब भागता है तब यहां पर लोग पूछ रहे हैं कि आप अपने साथी को मरता छोड़कर कैसे भाग रहे हो? सेनाओं का तो काम है कि जवाबी कार्रवाई ताबड़तोड़ शुरू कर दीजिए, नहीं तो आपको फिर शहीद ही होना पड़ेगा, या अगर मैदान छोड़कर भागते हैं तब तो गलत। खैर, ये तो गजा में है और इनकी हालत ऐसे ही खराब है। इजरायली सैनिकों को डर नहीं लगता है, जो भी बोल रहे होंगे उन्हें यह क्लिप देख लेना चाहिए कि कैसे उसके साथी को गोली लगती है तो वो दुम दबाकर सेकंड में भाग खड़ा होता है।
कुछ भी नहीं करता है, क्योंकि उसे समझ में ही नहीं आएगा कि अगली गोली उसे लगने वाली है। हालांकि कुछ लोगों का कहना है कि जब स्नाइपर अटैक करते हैं तो ये लोग ऐसे ही मैदान छोड़कर भाग जाते हैं, क्योंकि उन्हें पता नहीं होता है कि गोली कितने दूर से आ रही है और कहां से आ रही है। और ऐसे में इजरायली सैनिक डरे सहमे हुए हैं। इजरायली सैनिकों के होश फाख्ता कर दिए गए हैं। मिश्रा अमरेश ने इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखा है, जंग में यदि किसी सैनिक को गोली लग जाती है तो उसका साथी वापस फायर करता है। Israel ह'मास वॉर के वीडियो में आईडीएफ सैनिक अपने साथी को गोली लगते ही भागते हुए दिखाई देते हैं। यह एक पैटर्न है। इनका कहना है कि अभी यही पैटर्न चल रहा है। इजरायली सैनिक जैसे ही गोलियों की आवाज सुनते हैं या अपने साथी सैनिक को मरता हुआ देखते हैं, वो मैदान छोड़कर भाग जाते हैं, जिसके चलते यहां पर साफ मालूम पड़ता है कि इजरायली सैनिक ग्राउंड ऑपरेशन करने तो आए हैं, लेकिन मौत का डर तो उन्हें बहुत सता रहा है। ऐसे में साथी मरे या जिंदा रहे, अगर आफत आई तो दुम दबाकर भाग लेंगे। अब जो हमारे पास एक और वीडियो क्लिप आया है, उसमें देखिए कैसे इजरायली सैनिकों के परखच्चे उड़ रहे हैं, उनके जो मिलिट्री व्हीकल्स हैं उन्हें उड़ाए गए हैं। और बताया जाता है कि इस विजुअल में कि कई सैनिक घायल खून से लथपथ पड़े हुए हैं, लेकिन वहां कौन बचाएगा, क्योंकि ह'मास के लड़ाके हर खिड़की, हर कमरे, हर सुरंग में मौजूद हैं। यहां इजरायलियों का कहना है कि हमने तो ह'मास के लड़ाके को खत्म कर दिया है, लेकिन सच्चाई क्या है वो अपनी बर्बादी को देखकर भली भांति समझ रहे होंगे। ये जो हमारे पास वीडियो क्लिप है, इसे देखिए गौर से, कैसे ये बुलडोजर है, मिलिट्री व्हीकल ही है, वो जा रहा होता है तभी निशाना लगता है और निशाना लगते ही परखच्चे इसके उड़ जाते हैं। इसमें इजरायली सैनिक भी होते हैं, ये कहा जाता है। इस वीडियो क्लिप को शेयर करते हुए मिश्रा अमरेश ने लिखा भी है कि फिलिस्तीनियन रेसिस्टेंस नूर शम्स अल दामज सहित टुकारेम वेस्ट बैंक के कई क्षेत्रों में आईडीएफ से जूझ रहा है। सूत्रों के अनुसार शहर की मुख्य पेंट शॉप्स के पास आईडीएफ सैनिक घायल हैं, खून से लथपथ पड़े हुए हैं। एक आईडीएफ वाहन भी उड़ा दिया गया है। ये एकदम क्लियर इस विजुअल में दिखाई भी पड़ जाता है कि आईडीएफ वाहन को उड़ाया गया है और इजरायली सैनिकों को निश्चित रूप से नुकसान पहुंचा ही होगा और वो वहां लथपथ पड़े होंगे, घायल होंगे और उन्हें बचाने के लिए कोई आए, क्योंकि जो पैटर्न अभी दिख रहा है उस पैटर्न में कोई बचाने नहीं आ रहा है, खुद अपनी जान बचा रहा है। तो इजरायली सैनिकों की हालत खराब है। इस वजह से तो इन लोगों ने खुद को मेंटली बीमार बताकर अस्पताल में भर्ती किया और कह रहे हैं कि हम लोगों ने गलत जंग मोल ले ली है।
अब यहाँ से आइए कुछ और इंफॉर्मेशन हैं जो कुछ घंटे पहले हुए हैं। Israel और गजा की जंग में क्या क्या घटनाएँ घटी हैं, तीन पॉइंट में समझिए। मिश्रा अमरेश ने लिखा है, गजा हमास फिलिस्तीनियन रेसिस्टेंस ने अल सबरा में टेंडम सेल से आईडीएफ मरकबा चार टैंक नष्ट किया। फिर जो अगला पॉइंट है, औद्योगिक जंक्शन के पास आईडीएफ सैनिक को स्नाइप किया, और ये स्नाइप जो किया है वो मामला तो आप देख रहे हैं। फिर तीसरा पॉइंट है यह कि फ्रेंड्स ऑफ पेशेंट्स हॉस्पिटल के पास अल यासीन 105 गोले से मरकबा टैंक और एक डी नाइन सैन्य बुलडोजर को निशाना बनाया गया है। तो यह है कुल मिलाकर इंफॉर्मेशन कि कैसे कैसे इजरायली सैनिकों की तबाही गजा में लिखी गई है। पहले तो यह स्थिति थी कि ये लोग गजा के आउटर बॉर्डर पे ही हमास के लड़ाकों से भिड़ते रहते थे, भीतर घुसने की क्षमता इनकी नहीं थी। बाद में इन लोगों के पास टैंकों का जखीरा था, टैंकों में, मिलिट्री वाहनों में छुप छुप कर घुस तो जाते थे और आते थे वहां तो तब तक खुद को बंकर में, टैंकों में छिपाए रखते थे कि जब तक उन्हें यह ना लगे कि बाहर खतरा नहीं है। अब उन्हें लगा कि खतरा खत्म होने लगा है, जैसे ही बाहर निकलते हैं मारे जा रहे हैं। अब तो टैंकों के ही परखच्चे उड़ा दिए जा रहे हैं, तो टैंक में बैठा हुआ व्यक्ति कैसे सुरक्षित रहेगा? तो इजरायली सैनिकों को भयंकर नुकसान हो रहा है। अब इस नुकसान का असर Israel में भी देखने को मिलता है। Israel के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ उनके ही पार्टी में बगावत के सुर हैं। उनके पार्टी के खिलाफ विपक्ष ने जो है अविश्वास प्रस्ताव लाकर रख दिया। वहां की जनता सड़कों पर आकर प्रदर्शन करने लगी। मीडिया रिपोर्ट छिपाता है, लेकिन Israel में हालत ठीक नहीं है, क्योंकि जंग तो जारी है और Israel में के जो नागरिक थे, जो हमास के बंधक बने हुए हैं, वो अभी तक मुक्त नहीं हुए। नेतन्याहू इनके फ्री कराने के लिए, इन्हें आजाद कराने के लिए कोई कदम उठा नहीं रहे। उन्हें लगता है कि जब तक हम हमास के लड़ाकों को मार नहीं देंगे तब तक वो इन्हें मुक्त नहीं करा सकते। लेकिन इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है, और राजनीतिक तौर पर भी, सामाजिक तौर पर भी और आर्थिक तौर पर भी Israel बैकफुट पर जा सकता है। यह बात नेतन्याहू को भी अच्छे से पता है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तो ये लोग किरकिरी झेल ही रहे हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The live TV, सच सबसे आगे।